अब भारत कच्चे तेल के उत्पादन में भी आगे बढ़ रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को ओएनजीसी की हाल में शुरू हुई कृष्णा गोदावरी परियोजना से कच्चे तेल के पहले टैंकर स्वर्ण सिंधु को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। तेल और प्राकृतिक गैस निगम यानी कि ओएनजीसी ने एक बयान में कहा कि अधिकतम उत्पादन स्तर हासिल करने पर यह परियोजना भारत के तेल और गैस उत्पादन में सात फीसद की बढ़ोतरी करेगी। बिहार के बेगूसराय में इस समारोह का आयोजन किया गया। हालाँकि अभी यह स्पष्ट नहीं है कि इस परियोजना का बेगूसराय से क्या संबंध है। ओएनजीसी के केजी ब्लॉक केजी डीडब्ल्यूए अट्ठानवे ऑब्लिक दो ने जनवरी में तेल उत्पादन शुरू किया था और यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। यहाँ फिलहाल हर रोज लगभग 12,000 से 12,500 बैरल तेल का उत्पादन हो रहा है। तेल को जमा किया जाता है और एक बार जब एक लेवल पर यह पहुँच जाता है तो इसे फिर एक जहाज में स्थानांतरित कर दिया जाता है और इसके बाद इसे रिफाइनरीज में भेजा जाता है, जहां पर पेट्रोल और डीजल में ये बदल दिया जाता है। शापूरजी पालोनजी के एफपीएसओ फ्लोटिंग उत्पादन और भंडारण माल ढुलाई आर्मडा स्टर्लिंग का जो वी उपयोग है वो ओएनजीसी इसी टेक्निक को प्रयोग में ला रहा है तेल के उत्पादन के लिए। शापूरजी पालोनजी ने एक अलग बयान में यह भी कहा है कि एफपीएसओ ने 27 फरवरी को स्वर्ण सिंधु पर कच्चे तेल की अनलोडिंग की। कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री ने ओएनजीसी के मुंबई हाई उत्तरी तेल क्षेत्र पुनर्विकास चरण चार, हीरा पुनर्विकास चरण तीन और कृष्णा गोदावरी नागयालंका एनईएलपी ब्लॉक में चरण दो के विकास को भी राष्ट्र को समर्पित किया है। एफपीएसओ आर्मडा स्टर्लिंग वी भारत के उप महाद्वीप में अब तक तैनात किया गया सबसे बड़ा फ्लोटिंग इंस्टॉलेशन है। इसकी क्षमता लगभग पचास हजार बैरल से अधिक तेल और 30 लाख क्यूबिक मीटर गैस के साथ साथ उत्पादन करने की है, एक साथ उत्पादन करने की है। कुल स्टॉक कैपेसिटी यहाँ की सात लाख बैरल की है। कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री ने ओएनजीसी के Mumbai high north oil field पुनर्विकास चरण चार, हीरा पुनर्विकास चरण तीन और कृष्णा गोदावरी नागयालंका एनईएएलपी ब्लॉक चरण दो को भी भारत को राष्ट्र को समर्पित कर दिया है। परियोजना से कुल अनुमानित चरम गैस का उत्पादन एक करोड़ क्यूबिक मीटर गैस प्रतिदिन का हो सकता है और जल्द ही यहां पर पैंतालीस हजार बैरल कच्चा तेल प्रतिदिन उत्पादन हो सकता है। यानी कि कुल मिलाकर विदेशों से आने वाले कच्चे तेल पर जल्द एक चोट लगती नजर आएगी। इससे भारत की अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ेगी और कच्चे तेल के बदले जो विदेशी मुद्रा भारत में भारत कच्चे तेल के एवज में पे करता है उसका लोड भी कम होगा। यानी कि जो डेफिसिट है, ट्रेड डेफिसिट इंटरनेशनल मार्केट का, उसमें हम भारी कमी आते हुए देखेंगे। कच्चे तेल से पेट्रोल और डीजल के ऊपर जो डिपेंडेंसी है, यानी कि ऊर्जा क्षेत्र कुल मिलाकर के भारत आत्मनिर्भरता की तरफ बढ़ते हुए ये कदम। कहीं मत जाइए, देखते रहिए मार्केट टाइम्स टीवी।